भाई WhatsApp चैट को ट्रांसफ़र करना है अपने पुराने फ़ोन से नए फ़ोन में। तो आज की ये वीडियो लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपको chat transfer करने का सबसे आसान तरीका पता चल जाएगा। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दो। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं।
भाई आप लोग को पुराने फ़ोन से नए फ़ोन में सारी WhatsApp की chat transfer करके दिखाने वाला हूं। तो आपको सबसे पहले अपने पुराने फ़ोन में थ्री डॉट पे क्लिक करना है WhatsApp के, और यहां पे आपको सेटिंग वाला ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको यहाँ पे चैट्स वाला ऑप्शन मिल जाएगा। तो चैट वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो आप लोग यहाँ पे चैट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, आप नीचे स्लाइड करोगे। नीचे स्लाइड करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा ट्रांसफ़र चैट। यहाँ पे अपने पुराने फ़ोन में ट्रांसफ़र चैट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके स्टार्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। स्टार्ट वाले ऑप्शन पे जैसे आप लोग क्लिक करोगे, बारकोड स्कैन करने के लिए आ जाएगा। अब अपने नए फ़ोन में करना क्या है कि आपको अपने WhatsApp को लॉगिन कर लेना है, एग्री एंड कंटिन्यू करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अलाउ कर लेना है एंड आपको अपने पुराने फ़ोन वाला सेम नंबर यहाँ पे फिल कर देना है। तो जो आपके पुराने फ़ोन में सिम पड़ा था उसमें नंबर था, वही नंबर यहाँ पे नए फ़ोन में WhatsApp में डाल के कंटिन्यू कर देंगे हम लोग। तो जैसे यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे, आपको फिर यहाँ पे ओके करना है एंड कंटिन्यू कर देना है आपको। उसके बाद परमिशन मांगेगा, परमिशन को यहाँ पे अलाउ कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपके जो पुराने फ़ोन में है उसमें आपको यहाँ पे एक कोड आएगा, ओटीपी आएगी, वो आपको अपने नए फ़ोन में डाल देना है, जो भी आपके पुराने फ़ोन में ओटीपी आती है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमारे पुराने फ़ोन में ओटीपी आई है, जो हमें नए फ़ोन में अपने फिल करनी है। तो नए फ़ोन में हम यहाँ पे फिल कर देंगे ओटीपी को। उसके बाद वेरीफाई होगा। तो जैसे यहाँ पे वेरीफाई होता है दोस्तों, उसके बाद यहाँ पे हमें कंटिन्यू करना पड़ेगा। तो कंटिन्यू जैसे हम करते हैं, उसके बाद फिर से हमें अलाउ करना पड़ेगा। तो अलाउ कर देंगे अपने नए फ़ोन में। फिर से हमें अलाउ एक्सेस पे क्लिक करना है एंड उसके बाद आपको यहाँ पे ट्रांसफ़र चैट वाला ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर क्लिक करेंगे, आपके सामने बारकोड आ जाएगा। अब आपको अपने पुराने फ़ोन को लेना है जो बारकोड स्कैन करने के लिए बता रहा था, और अपने नए फ़ोन के बारकोड को स्कैन कर लेना है और यहाँ पे एक्सेप्ट कर देना है। एक्सेप्ट जैसे करेंगे आप लोग, आपके पुराने फ़ोन से जितनी भी WhatsApp चैट है सारी भाई नए वाले फ़ोन में ट्रांसफ़र होने लगेगी, सिर्फ यही सेटिंग को करने के बाद। तो आपको ये भाई ट्रिक कैसी लगी, अच्छी लगी हो लाइक कर देना। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लाता रहता हूँ।